हेलो दोस्तों, मैं हूं सुशील कुमार और आप देख रहे हैं Student gallery YouTube channel. दोस्तों आज मल्टीप्लिकेशन का मैं एक बहुत ही आसान सा ट्रिक लेके आने वाला हूं जिससे आपको पाँच सेकंड में ही आंसर मिल जाएगा। एक एग्जांपल ले लेता हूं। अगर मुझे मल्टीप्लाई करना है ट्वेल्व इंटू इलेवन को, अगर मुझे मल्टीप्लाई करना है तो मैं क्या करूँगा, देखिए किस तरीके से करता हूँ मैं। अगर ट्वेल्व मतलब वन टू है बराबर, तो मैं क्या करूँगा, एक लाइन हो गया वन के लिए, यहाँ पे दो है तो ये दो लाइन बनाएंगे मैं, बराबर। यहाँ पे देखिए वन वन है तो यहाँ पे एक लाइन, फिर से एक लाइन। अभी मैं क्या करूँगा, इस लाइन को देखो एक पॉइंट दो पॉइंट बन रहा है, यहाँ पे एक पॉइंट बन रहा है, यहाँ पे दो पॉइंट बन रहा है, यहाँ पे एक पॉइंट बन रहा है। अभी देखिए यहाँ पे दो पॉइंट बन रहा है ना, तो इसको हम दो लिखेंगे। यहाँ पे देखिए एक पॉइंट बन रहा है और यहाँ पे दो पॉइंट बन गया, तो, तो टोटल ये जोड़ के कितना हो गया, ये टोटल जोड़ेंगे कितना होगा, इसको अगर मैं जोड़ूंगा इस पॉइंट को और इस पॉइंट को कितना हो गया, दो एक तीन हो गया, बराबर तीन हो गया। अभी इस पॉइंट को ये तो एक ही है, मतलब ये आपका आंसर है वन थर्टी टू। अभी मेरे पास ये दूसरा एग्जाम्पल है, यहाँ पे देखो टू टू वन है, टू फोर है, बराबर टू टू वन है, तो मैं क्या करूँगा यहाँ पे टू टू वन को क्या करूँगा मैं किस तरीके से लिखूंगा, ये देखिए one two one two one, यहाँ पे टू फोर है, one two one two one two three four, बराबर। मैं यहाँ पे पॉइंट काउंट करूंगा, एक दो तीन चार, यहाँ पे चार है, अभी एक दो तीन चार, यहाँ पे चार दो छः हो गया, चार चार आठ दो दस हो गया, यहाँ पे सॉरी ये दस हो गया, बराबर ये दस हो गया और एक बच रहा है। अभी यहाँ पे देखिए एक दो तीन चार, यहाँ पे आठ हो गया, यहाँ पे चार बारह हो गया और एक बचा है तेरह, यहाँ पे फिर से एक बच रहा है, यहाँ पे देखिए चार हो गया, एक बचा हुआ है, पाँच हो गया, ये आपका आंसर है। मेरे पास यहाँ पे five two one one two है, तो फाइव टू वन है तो मैं क्या करूँगा, one two three four five, फिर टू है वन टू, फिर वन है, इस तरीके से। अभी वन टू है तो वन, फिर यहाँ पे टू है, ये टू। अभी मैं इसको ऐड करूँगा, ये कितना है, एक दो पॉइंट है, तो ये दो पॉइंट है, बराबर, इसका हो गया। अभी इसका एक दो तीन चार पॉइंट है, पाँच पॉइंट है, तो ये पाँचवा हो गया इसका भी। अभी ये कितना पॉइंट है यहाँ पे, एक दो तीन चार, चार हो गया, चार चार आठ है, दो दस हो गया, दस हो गया। यहाँ पे कितना है, दो पॉइंट है, दो बारह हो गया, ट्वेल्व पॉइंट हो गया, तो ये वन बच रहा है यहाँ पे टू होने के बाद, हाँ ये इसका हो गया। अभी बचा क्या, ये यहाँ पे पाँच पॉइंट है, एक बच रहा है सिक्स, तो ये आपका आंसर है। देखिए अगला एग्जाम्पल ये रहा, यहाँ पे वन टू थ्री है, तो मैं क्या करूँगा, वन, फिर ये वन टू हो गया, फिर वन टू थ्री, इस तरीके से मैंने लाइन ले लिया, बराबर। अभी आगे बढ़ते हैं, टू वन टू, ये हो गया टू, ये हो गया वन, फिर से ये टू, बराबर, ये टू हो गया। अभी इसको मैं क्या करूँगा, ये देखिए पहला ये ये लेना है मुझे, one two three four five six हो गया। हम्म तो ये सिक्स सिक्स होने के बाद अभी मैं क्या करूँगा, वन टू थ्री फोर है, यहाँ पे वन टू थ्री है, थ्री फोर और थ्री कितना हो गया, सेवन हो गया। अभी वन टू टू फोर हो गया और यहाँ पे दो चार छः हो गया, दस हो गया, टोटल टेन हो गया, बराबर। टेन का जीरो वन बच रहा है, वहाँ पे वन हो गया, यहाँ पे फोर हो गया, टोटल कितना हो गया, फाइव हो गया, ये सिक्स हो गया, तो सिक्स, यहाँ पे कितना है टू, ये आपका आंसर है। Four two one one three three, इसको मुझे मल्टीप्लाई करना है। यहाँ पे टू फोर वन है तो वन टू हो गया, वन टू थ्री फोर हो गया, वन हो गया, बराबर। अभी वन थ्री थ्री है, मैंने वन लिखा, फिर वन टू थ्री, अभी फिर से वन टू और ये थ्री, बराबर। अभी क्या करना है मुझे, मैं ऐड करूँगा, यहाँ पे देखो थ्री है, थ्री हो गया, यहाँ पे कितना है वन टू दो चार छः हो गया, छः छः बारह हो गया, और ये तीन पंद्रह हो गया, फिफ्टीन, वन बच रहा है, वन बच रहा है, बराबर। अभी आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे कितना है दो चार छः हो गया, यहाँ पे सिक्स हो गया टोटल, यहाँ पे सिक्स सिक्स या ट्वेल्व हो गया, ट्वेल्व एट्टीन, एट्टीन हो गया, इधर एक नाइनटीन, और ये ये ट्वेंटी हो गया, जीरो, मतलब अभी ये टू बच रहा है, टू बच रहा है। यहाँ पे सिक्स हो गया और ये फोर टेन हो गया और दो बारह हो गया, अभी एक बच रहा है, ये तो गया, एक बच रहा है, यहाँ पे दो हो गया और ये तीन हो गया, ये आपका आंसर है। क्या है, एक लास्ट एग्जांपल लेता हूँ, वन टू वन टू, अगर ऐसा है one one two one two, फिर से वन वन टू, बराबर। ये कितना है वन टू थ्री फोर है, फोर हो गया, one two one two four हो गया, ये भी फोर, यहाँ पे वन है तो वन, ये आपका आंसर है, बराबर। देखिए ऐसे ही क्वेश्चन करने के लिए ना सिर्फ पाँच सेकेंड ही लगेंगे, अगर मैं बता रहा हूँ, अगर आप इसे सॉल्व करेंगे तो और भी कम समय में कर सकते हैं, पाँच से दस सेकेंड के बीच में मैक्स टू मैक्स लगेंगे, इससे ज़्यादा नहीं लगेंगे। क्योंकि जब एग्जाम में प्रॉब्लम आते हैं तो प्रॉब्लम के बाद जो कैलकुलेशन का पार्ट बचता है ना, तो उसमें आप इस तरीके से करेंगे तो बहुत ही आसान होगा। और इससे वीडियो से या फिर रिलेटेड कुछ डाउट होगा या फिर और भी कोई टॉपिक्स होगा Mathematics में जो आपको नहीं आता होगा, तो आप कमेंट करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। हम्म इसी के साथ चलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।